Hello everyone, welcome back to my channel विधि की पाठशाला और मैं हूं डॉक्टर VATSLA SHARMA। अभी एक वीडियो मैंने कुछ देर पहले अपना अपलोड किया था, तो जब उसके बाद मैं ट्राइपॉड को रखने जा रही थी तो ट्राइपॉड से, ट्राइपॉड जो कि तीन लेग्स पे टिका हुआ था, उससे मुझे कुछ ध्यान आया और मुझे जब ध्यान आया तो मैंने सोचा क्यों ना वो ज्यूरिस्प्रूडेंस का टॉपिक आपके साथ में डिस्कस कर लूं। जी हाँ, जो ट्राइपॉड जिससे कि मैं ये वीडियो बना रही हूँ, जो कि तीन चीजों पर बेस है, इसी से ही कुछ मुझे ध्यान में आया है, तो चलिए उसी को डिस्कस करते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ JOHN AUSTIN की। अब JOHN AUSTIN का नाम तो आप सभी जानते हैं, कई बार मैं आपको बता चुकी हूँ। और JOHN AUSTIN ने जो IMPERATIVE THEORY दी है, IMPERATIVE THEORY यानी कि जो विधि का जो आदेशात्मक सिद्धांत है, वो भी तीन पिलर्स कह लीजिए या तीन लेग्स कह लीजिए, तीन चीजों पर टिका हुआ है। तो मुझे अपने ट्राइपॉड को देख करके उसी की याद आई थी। वो तीन वर्ड्स क्या हैं, हम बात करते हैं sovereign, then command and third one is sanction. देखिए, जो JOHN AUSTIN का जो IMPERATIVE THEORY है, यानी कि JOHN AUSTIN का जो विधि का आदेशात्मक सिद्धांत है, उसमें उन्होंने कहा है कि विधि संप्रभु का समादेश है, जिसका पालन करना सबका कर्तव्य है और नहीं पालन किए जाने पर दंड यानी कि शास्ति का प्रावधान है। It means that law is the command of sovereign. This is the duty of all people to follow this command. If they are not following, they will be get sanctioned by the state. तो देखिए, इसमें यहाँ पर हम एक वर्ड और इंक्लूड कर रहे हैं, ड्यूटी। जो ड्यूटी वो भी आपका कहीं ना कहीं इसी के अंदर इंक्लूड आ जाता है, पर ये मेन तीन वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। और यदि केवल मैं एक एक लाइन में आपको इन तीनों वर्ड का मीनिंग बताऊं तो देखिए, SOVEREIGN का मीनिंग होता है सुप्रीम पावर, जो किसी के बाइंडिंग नहीं होती है। पॉजिटिव इसमें क्वालिटी भी है, एक नेगेटिव क्वालिटी भी है। पॉजिटिव बात क्या है, SOVEREIGN की बात को सब ओबे करेंगे, और नेगेटिव क्वालिटी क्या है, SOVEREIGN खुद किसी की बात को ओबे नहीं करेगा। तो देखिए यहाँ पर क्या है, ऑस्टिन कह रहे हैं कि जो स्टेट है that is a sovereign power. अब इस स्टेट ने क्या करा, COMMAND दिया। तो देखिए यहाँ पर COMMAND का मतलब क्या है, COMMAND का मतलब द विल ऑफ स्टेट, राज्य की इच्छा की अभिव्यक्ति है जो लोगों को किसी काम को करने या ना करने के लिए कह रही है, तो वो वर्ड हमारा COMMAND आ रहा है। अब देखिए यहाँ पर COMMAND का मतलब हम कोई रिक्वेस्ट की बात नहीं कर रहे हैं, ना ही कोई हम स्टेट आपसे कोई प्रेयर कर रहा है कि भाई मेरी बात को फॉलो कर लो, ऐसा कुछ नहीं है। COMMAND का मतलब कि हमें उस बात को फॉलो करना ही होगा, ये हमारी ड्यूटी होगी।
अब यदि इस ड्यूटी को नहीं फॉलो किया जाएगा, जो लोग इस ड्यूटी का पालन नहीं करेंगे, तब स्टेट उनको क्या देगा? Sanction, यानी कि तब उन लोगों को पनिशमेंट मिलेगा जो कि अपनी ड्यूटीज को परफॉर्म नहीं करेंगे। तो देखिए यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि जो sovereign है, जो command है, जो sanction है, इन तीनों के ऊपर ही ऑस्टिन की imperative theory टिकी हुई है। तो यहाँ पर बस केवल आपको इतना ही बताने का मतलब था। इससे रिलेटेड जो पूरी आपको यदि वीडियो देखनी है तो मैंने अपनी वीडियोस अपलोड की हुई हैं, आप उनको देख सकते हैं। Thank you so much for watching the video.